So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ओप्पो डिवाइस में अगर आपका फ़ोन रीसेट हो गया है एंड आपके जो फ़ोटोज़ है, वीडियोस है वो भी डिलीट हो चुके हैं, तो फ़ोटोज़ वीडियोस को आप लोग कैसे वापस लाएंगे ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। देखिए, इस टॉपिक को अगर आप लोग यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो काफ़ी सारे कंटेंट आपको मिल जाएंगे, बट अगर हम आपको बताएं कि देखिए, अगर आपको फ़ोटोज़ वीडियोस जो डिलीट वीडियोस है, फ़ोटोज़ है, उनको अगर वापस लाना हो तो इसमें एक चीज़ की रिक्वायरमेंट रहती है। वो रिक्वायरमेंट ये है कि आपके पास ऑलरेडी इसका बैकअप रहना चाहिए। अगर आपके पास बैकअप नहीं है तो काफ़ी लंबी प्रोसेस हो जाती है, फिर आपको कंप्यूटर में सेटअप करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम आपको मोबाइल का ही बताएंगे कि मोबाइल में आप लोग कैसे वापस लाएंगे, ठीक है, ओप्पो के डिवाइस में, मोबाइल के मोबाइल में ही। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा, देन आपको बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना है, बैकअप एंड माइग्रेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका बैकअप आ जाता है, ठीक है। जो भी आपका बैकअप रहेगा, जैसे कि यहाँ पे हमने न्यू बैकअप लिया, ठीक है, जो भी हमारा बैकअप रहेगा आपके पास ऑलरेडी इसका बैकअप रहना चाहिए, तब जाके आप लोग जो है फ़ोटोज़ वीडियोज़ को वापस ला सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग बैकअप एंड माइग्रेट से आप लोग अपनी फ़ोटोज़ वीडियो को वापस ला सकते हैं। बाकी अगर आपके पास बैकअप नहीं है तो काफ़ी लो चांस है कि आप लोग फ़ोटोज़ वीडियोज़ को वापस ला पाएंगे। ओके, आई होप आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.